Good morning dear students, myself doctor Tejpal Singh, assistant professor in Pataliputra University Patna. तो बच्चों हम डिस्कस कर रहे हैं एक्सपेरिमेंट पर, और हमारे एक्सपेरिमेंट में हम आजकल देख रहे हैं कि हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं कैटायन और एनायन किसी दिए गए मिक्सर में या फिर अननोन सॉल्ट में। और इसमें जो मेथड है बच्चों वो हमें दिखाना है, या कौन सा मेथड यूज करना है, ड्राई एंड वेट टेस्ट। तो देखिए जो हमारा आज का देखिए जो एक्सपेरिमेंट है, एम है, एम है हमारा देखिए identify one cationic radical, cation radical या फिर हम कह सकते हैं basic radicals in the given inorganic salt M by performing dry and wet test. यानी कि ड्राई और वेट टेस्ट के माध्यम से, शुष्क और आर्द्र परीक्षण के माध्यम से हमको ये बताना है कि जो अननोन सोल्ट है उसमें कौन सा कैटायन प्रेजेंट है या फिर कौन सा बेसिक रेडिकल प्रेजेंट है। तो स्टार्ट करते हैं। देखो बच्चों, हम सबसे पहले फिजिकल करैक्टरिस्टिक्स, यानी कि जो कंपाउंड है उसकी फिजिकल करैक्टरिस्टिक्स क्या होगी। देखिए तो उसमें है कलर, पहला हम लेते हैं कलर। कलर क्या है देखो, व्हाइट, यानी किस रंग का है ये, सफेद रंग का है। दूसरा दूसरा इसके स्टेट मतलब इसकी अवस्था, अवस्था कैसी है, एमोर्फोस। और देखिए सोल्यूबिलिटी क्या है, सोल्यूबल इन हॉट वाटर। और जब हॉट वाटर में सोल्यूबल करते हैं तो इसका कलर कैसा, कलरलेस है, यानी कि रंगहीन है। अब देखिए टेस्ट देखते हैं, dry test for basic radical. कौन सा टेस्ट कर रहे हैं हम, शुष्क परीक्षण, किसका, बेसिक रेडिकल्स का। जैसे हमने पहले किया था, देखिए टेबल बना रखा है एक्सपेरिमेंट, ऑब्जर्वेशन और इन्फ्लुएंस का। और जैसे कि नाम से कह रहे हैं ड्राई मतलब शुष्क परीक्षण, तो क्या ले रहे हैं, एक्शन ऑफ हीट, यानी कि हीट का क्या प्रभाव पड़ता है। एक टेस्ट ट्यूब में क्या लेना है आपको, सैंपल लेना है, जो सैंपल आपको दिया जाएगा, और उसको क्या करना है, गर्म करना है। बुनसन बर्नर की सहायता से जो बुनसन बर्नर दिया जाता है उसकी हेल्प से क्या करना है, उसको टेस्ट ट्यूब को गर्म करना है। और हम देखते हैं कि गर्म करने के बाद उस सैंपल को टेस्ट ट्यूब में डालने के बाद जब गर्म करते हैं तो क्या क्या ऑब्जर्वेशन आता है। देखिए पहला, अगर क्रैकिंग नॉइज है, कड़कड़ाहट की आवाज आ रही है, तो इन्फ्लुएंस में क्या देखिए, मे बी सोडियम, यानी कि सोडियम हो सकता है कैटायन, पोटेशियम हो सकता है, या फिर लेड हो सकता है। कब होगा, जब इसको गर्म करने के बाद क्रैकिंग नॉइज आएगी। क्रैकिंग मतलब जिसे टूटने की आवाज आती है, कड़कड़ाहट की आवाज आती है। और दूसरे में क्या है देखिए, अगर गर्म करने के बाद कलरलेस पंजेंट ओडर, मतलब तीव्र गंध की गैस निकलती है, जो क्या देती है, which gave white fumes with glass rod moisture with NH3। जब NH3 liquid की ग्लास रोड के साथ इस गैस के सामने लाते हैं और वाइट फ्यूम मतलब सफ़ेद धुआं आता है, तो क्या हो सकता है, जो हम देखा था पहले भी Cl नेगेटिव, यानी कौन सा एसिड हो सकता है, Cl नेगेटिव, जो हम पहले से एक्सपेरिमेंट में देख चुके हैं। और थर्ड है white residue glow on heating, यानी कि कैसा रेसिड्यू आता है, व्हाइट रेसिड्यू। कब, जब इसको हीट करते हैं तो क्या प्रेजेंट हो सकता है, may be M G two positive, calcium two positive और स्ट्रांशियम टू पॉजिटिव, यानी कि इस टाइप के कैटायन प्रेजेंट हो सकते हैं। अब हम इसको कंफर्म कर लेंगे किससे, देखिए हमारे इसमें क्या आया है, may be lead, potassium, sodium, sorry sodium, potassium, magnesium, calcium और स्ट्रांशियम। अब हम वेट टेस्ट के माध्यम से ये जानने की कोशिश करेंगे कि कौन सा कैटायन वास्तव में प्रेजेंट है, यानी कि अब हमारे क्या निकल आ जाएगा सीधे कंफर्मेटरी टेस्ट। अब अब हम आगे देखेंगे इसका कंफर्मेटरी टेस्ट। तो देखो बच्चों, अब हम देखने जा रहे हैं आगे wet test for basic radicals. Wet मतलब आर्द्र परीक्षण, इससे पहले हम शुष्क परीक्षण देख रहे थे। देखिए इसमें है पहले करना हमको ग्रुप सेपरेशन, जो हमको कैटायंस बताना है उसमें करना है ग्रुप सेपरेशन, यानी कि कैटायन फर्स्ट ग्रुप का प्रेजेंट है, सेकंड ग्रुप का प्रेजेंट है, थर्ड का है, फोर्थ का या फिफ्थ का है। तो सबसे पहले हमने लिया है देखिए heading group separation of cations. इसमें क्या करना है, the salt mixture was dissolved in dilute H N three and then dilute H C L was added to the cold solution. यानी पहले जो मिक्सर है सोल्ट उसमें डालना है डाइल्यूट यानी तनु नाइट्रिक अम्ल और उसके बाद तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, और डालने के बाद हम देखते हैं, देखिए अगर वाइट पीपीटी आ जाता है तुरंत, अगर वाइट प्रेसिपिटेट आ जाता है मिक्सर में डाइल्यूट एच एन ओ थ्री और डाइल्यूट एच सी डालने के बाद, तो हम सीधे कह देते हैं कौन सा ग्रुप प्रेजेंट है, ग्रुप फर्स्ट प्रेजेंट है। तो हमने इसमें देखा क्या आ गया, वाइट पीपीटी, इसके मतलब ग्रुप फर्स्ट क्या है, प्रेजेंट है। जब ग्रुप फर्स्ट प्रेजेंट है तो हम सीधे क्या करेंगे, ग्रुप फर्स्ट के एक्सपेरिमेंट करना स्टार्ट कर देंगे। लेकिन अगर ये ग्रुप फर्स्ट प्रेजेंट नहीं है तो आगे क्या है, तो हम आगे एक दो एक्सपेरिमेंट और करके देखते हैं कि कौन सा ग्रुप होगा। उसका क्या करना है, देखिए फिल्टर करना है। जैसे वाइट पीपीटी आया उसको फिल्टर करा, तो फिल्टर मतलब जो नीचे सॉल्यूशन आता है उसको बोलते हैं फिल्ट्रेट, और जो पीपीटी है जो ऊपर आता है उसको बोलते हैं हम प्रेसिपिटेट। तो जो फिल्ट्रेट आया है उस फिल्ट्रेट को क्या करना है, वाज स्लाइटली हीटेड, हल्का गर्म करना है, and then H two S gas pass, तब उसमें क्या करनी है, एच टू गैस को पास करना है। और ये ऐसा करने के बाद अगर पीपीटी नहीं आता है, जैसे इस केस में हमने लिया नो पीपीटी, तो हम कहते हैं ग्रुप सेकंड क्या है, अब्सेंट है। यानी कि फिल्ट्रेट को गर्म करने के बाद और एच टू एस गैस उसमें पास करने के बाद प्रेसिपिटेट नहीं आता तो ग्रुप सेकंड क्या है, अब्सेंट है। और वैसे ग्रुप सेकंड अब्सेंट रहेगा इसमें, क्योंकि ग्रुप फर्स्ट हम क्या है इसमें निकाल चुके हैं। आगे और देखते हैं, देखिए अगर द फिल्ट्रेट वाज बॉइल्ड, गर्म करना है for a few minutes to remove H two S gas, थोड़ी देर तक गर्म करना है ताकि जो हमने एच टू एस गैस पास करी थी वो क्या हो जाए, रिमूव हो जाए, हट जाए। एंड उसका ठंडा करना है, and then N H four O H ammonium hydroxide solution in presence of ammonium chloride, यानी कि अमोनियम हाइड्रोक्साइड और अमोनियम क्लोराइड क्या करना है, फिल्ट्रेट में ऐड करना है। और ऐड करने के बाद अगर पीपीटी नहीं आता है तो हम कहते हैं ग्रुप थर्ड भी क्या है, एब्सेंट है। तो हम ग्रुप थर्ड तक गए हैं इस एक्सपेरिमेंट में। और वैसे भी इस एक्सपेरिमेंट में हमको पता लग गया स्टार्टिंग में कि क्या है, ग्रुप फर्स्ट प्रेजेंट है। अब हमको एक ही कैटायन देखना है, अगर हम एक से ज़्यादा कैटायंस देखते तो हम आगे और इसको फर्दर करने की कोशिश करते, प्रयास करते, लेकिन हमको पता लग गया है ग्रुप क्या है, फर्स्ट प्रेजेंट है। तो डायरेक्ट हम ग्रुप फर्स्ट का क्या करेंगे, एनालिसिस करेंगे। हमने लिया देखिए दूसरा part, analysis of group first. इसमें क्या करना है, देखिए जो व्हाइट पीपीटी आया था, यानी कि the white PPT was group first जो हमको मिला था फर्स्ट बोस्ट, पहले क्या करना, विद डाइल्यूट एचसीएल, एचसीएल के साथ करना है उसको धोना है, and then with cold water, उसका कोल्ड वाटर के साथ क्या करना है, उसको वॉश करना है। और वॉश करने के बाद क्या करना है, द प्रेसिपिटेट वाज बॉइल्ड, <clears throat> जो प्रेसिपिटेट करना है गर्म करना है, बॉइल्ड करना है, एंड देन फिल्टर, और उसको क्या करना है, फिल्टर पेपर से फिल्टर कर लेना है। और इतना करने के बाद देखिए अगर नो पीपीटी, नो पीपीटी किसका है, एजी पॉजिटिव यानी कि सिल्वर कैटायंस का, और क्या है H G H G two cation, mercuric का क्या है कैटायन क्या है इसमें, अगर नो पीपीटी है तो एब्सेंट है। अब क्या करना है, जो जो हॉट सॉल्यूशन है हमारा, जो फिल्ट्रेट है उसका जो हॉट सॉल्यूशन है उसको दो जगह डिवाइड करना है, अलग टेस्ट ट्यूब में लेकर अलग अलग बांट देना है, और दो जगह डिवाइड करके उसका अलग अलग हम क्या करेंगे, एक्सपेरिमेंट करेंगे। तो फर्स्ट पार्ट में क्या करना है, देखिए the first part was allowed to cool, ठंडा रखने करने के लिए रख देना है। और हम देखते हैं व्हाइट नीडल लाइक क्रिस्टल, अगर व्हाइट कलर के क्रिस्टल मिल जाते हैं, अगर व्हाइट कलर के क्रिस्टल मिलते हैं तो सीधे कहते हैं हम लेड क्या है, प्रेजेंट है, यानी कि पीबी टू पॉजिटिव प्रेजेंट है। और दूसरा एक्सपेरिमेंट करते हैं जो इसका दूसरा पार्ट है सॉल्यूशन का, the second part of the solution was acidified with dilute acetic acid, यानी कि इसमें थोड़ा सा एसिटिक एसिड डालना है ताकि क्या हो जाए, एसिडिफाइड हो जाए।
And then potassium chromate solution was added. उसके बाद इसमें K two C R O four solution क्या करना है, ऐड करना है। और जैसे ही इसको ऐड करने के बाद अगर येलो प्रेसिपिटेट मिलता है, अगर पीला रंग का प्रेसिपिटेट मिलता है, तो हम कहते हैं लेड टू पॉजिटिव क्या है, कंफर्म्ड है, यानी कि लेड टू पॉजिटिव इसमें कैटायन क्या है, प्रेजेंट है। किसमें, जो अननोन सॉल्ट हमको दिया गया है। अब लास्ट में क्या लिखना, रिजल्ट लिखना बच्चों। देखो हमने ड्राई टेस्ट के माध्यम से बताया था कि लेड हो सकता है, अब वेट टेस्ट के माध्यम से क्या हो गया, ये कंफर्म हो गया है कि इसमें कौन सा कैटायन प्रेजेंट है, लेड, यानी कि P B two plus cation present है। वही लिख दिया हमने, देखिए result, the given unknown salt contain lead two positive cation radicals. तो बच्चों हम इस एक्सपेरिमेंट में देखे हैं, हम देखा है हमने कि ड्राई और वेट टेस्ट के माध्यम से कैटायन रेडिकल्स का टेस्ट कैसे करते हैं। Thank you.